निवाश्कार, फ्रेंड आज हमारे साथ हैं, चेर्में रेलबे बोर्ड and my colleagues from the Ministry of Railway as well as Ministry of Home Affairs. तो आज की briefing हम सुरू करेंगे Ministry of Home Affairs से, फिर चलेंगे Ministry of Railways और Railway Board की तरह, तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, Representative of Ministry of Home Affairs के अपनी briefing स्टार्ट करें. नमस्कार, आज मैं आपके साथ जो कदम, ग्रिह मंत्राले ने प्रवासी श्रमिकों की समस्याओं के निवारन हेतु उठाएं हैं, उनकी जानकारी साज़ा करूंगी. इस संदर्भ में मैं आप सबको बताना चाहती हूँ, कि अगर आप पिछले census के figures देखें, तो हमारे देश में 4 करोड से ज्यादा लोग रोजगार हेतु migrate करते हैं. तो ये figure मैं बस आपके साथ share करना चाहती थी. लॉगडाउन के order के पश्चात उभरती हुई परिस्थितियों को देखते हुए, ग्रिह मंत्राले ने 27 मार्च को सारे states और UTs को एक advisory निकाली, जिसमें उनको ये परामर्ज दिया कि वे शीघरता से और समवेदन शीलता से तुरंद कदम उठाएं, जिससे कि जो प्रवासी मजदूरों की आवाजाही होने का अंदेशा है, वो ना हो. और प्रवासी मजदूरों के लिए shelters, आश्रे का, भोजन का, खान पान का और सभी अवश्यक वस्तूओं का इंतिजाम करें. 28 मार्ज को एक स्पेसिफिक और द्वारा राजियों को पर्मिट किया गया कि जो स्टेट डिजास्टर रिस्पॉंस फंड है, उसके अंतरगत, वे रिलीफ शेल्टर और फूड का, फूड इतियाती का प्रवंद कर सकते हैं. और जैसे मैंने आपके साथ पहले भी साजा किया है, तीन अप्रेयर को 11,92 करोड से अधेक राशी स्टेट्स और यूटी इसको रिलीज की गई. इसके साथ-साथ एमेचे ने अपना एक 24 by 7 कंट्रोल रूम इस्टाबिश किया, जिसमें जॉइंट सेक्रेट्री ओफ लेवल और अपनी हेल्प लाइन्स ऑपरेशनल करें और अपने नोडल ओफिसर्स भी अपॉइंट करें. 28 मार्च को और 30 मार्च को और एक आबदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के अंतरगत 29 मार्च को भी ये ओर्डर निकाला गया कि सारे स्टेट्स, शेल्टर, फूड पाकेट्स, फूड ग्रेंज, एसेंशल आइटम्स और हेल्थ केर का प्रबंद करेंगे हमारे प्रवासी श्रमिक के लिए, उनको ये भी परामर्च दी गई कि जो हेल्प लाइन नंबर्स हैं और रिलीफ कैम्स के लोकेशन्स हैं, उसके बारे में जानकारी प्रवासी श्रमिकों के बीच पहलाएं, उनको ये भी कहा गया कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना के अंतरगत जो पर, उनको ये भी कहा गया कि आक्शन ले, जिससे कि ट्रॉक्स या बाकी ट्रांस्पोर्ट वहिकल से अगर इनलीगली गैर कानूनी ढंग से माइगरेंट वरकर्स को ट्रावल कर रहे हैं तो उसके खिलाब भी आक्शन ले, एक बहुत जरूरी चीज तुंतिस मार्च के ओर में ये थी कि जो जिलाधिकारी हैं और जो पुलीस अधिक्षक हैं, उनको उनकी जिम्मेदारी तै की गई कि वे इन सब आदेशों का अनुपालन सुनिश्च्चत करेंगे. 12 और 14 अपरेल को स्थिती देखते हुए, स्टेट्स और यूटीस को ये भी अड्वाइज दी गई कि अगर कहीं अफ़ाएं फैल रही हैं तो उसको वो रोकें, कुछ-कुछ अफ़ाएं मद्दे नजर आई थी जैसे कि खाने की कमी है या आवश्यक वस्तूओं की कमी है, ये सब की जो अफ़ाएं उसको रोकें और वो विशेश ध्यान दें कि जो हमारे रिलीफ शेल्टर्स है, उसमें जित्ता भोजन की जरुवत हो, वो उपलब्ध हो, सैनिटेशन वगेरा का वहाँ पे ध्यान रखा जाएं और इस पूरी मुहिम में उनको परामर्श दिया ज सौने, वॉउलें लॉनटेश का सहि ओग लें और ट्रेंडed कांशलर्स सहिओ लें ड़ी. स्टेट्स और जोटी ने मिलके काफी रिलीफ चाने की व्यवस्था की, बहुत लोगों के आशिर्हे की वJवस्था की, उसके बाद लॉकडाउन के दूसरे चरण औरमें की आर्थिक गतिविध्यों की अनुमती दी गई और इसके साथ साथ जिससे की श्रमिकों को रोजगार मिले एक 19 अपरेल को ओर्डर निकाला गया जिसके अंतरगत माइगरेंट्स का राज्य के भीतर कार्य स्थलों के लिए आवाजाही को अनुमोदित किया गया उसकी अनुमती दी गई 29 अपरेल को ये देखते वे कि प्रवासी मजदूरों को अनुमती दी गई कि वे अंतर राजिया आवजाही कर सकते हैं एक माई को इंटर स्टेट मुवमेंट प्रवासी मजदूरों का प्रवासी श्रमिकों का ट्रेन द्वारा भी पर्मिशन दी गई और इसके लिए ग्रिह मंत्राले, रेल मंत्राले और सभी स्टेट्स अन यूटीज ने आपस में समन्वे स्थापित किया और हमारी श्रमिक स्पेशल ट्रेंज चल पड़ी 19 माई को एक और SOP निकाला ग्रहम अंत्राले ने जिससे कि ये प्रक्रिया और भी सुगम हो जाए और और भी स्पीड अप हो जाए और आज आपके साथ शेर करना चाहती हूँ कि रेल गाडियों की संख्या पर डे दो सौ से अधिक हो गई है और इसके बारे में अन्य डेटेल्स में चैमें रेलवे बॉर्ड अपनी टीम के साथ यहां है वे शेर करेंगे हम SOP तो निकाल ही रहते पर साथ ही साथ स्तिथी को देखते वे स्टेट्स और यूटीज को अड्वाइजरी भी जारी कर रहे थे हमने उनको परामर्श कि दिया कि अगर माइगरेंट वोकर्स वाकिंग पाए जा रहे तो उनकी कांसलिंग की जाए उनको नियरेस शेल्टर होम तक ले ले जाया जाए उनके लिए भोजन आश्रे का प्रबंद किया जाए और जहां से वे बसे बोर्ट कर सकते हैं या श्रमिक स्पेशल ट्रेन ले सकते हैं वहां तक पहुचाने की विवस्था की जाए हमने स्टेट्स को रिक्वेस्ट किया कि वो प्रो अक्टिवली कोडिनेट करें और बसे और और ट्रेन्स चलाए और इस पूरे प्रोसेस में एरिया हमारे अमेचे के एरिया ओफिसर्स और रेलवे मंत्राले के भी ओफिसर्स सब जुटे हुए थे हमने जो डिस्ट्रिक्ट अड्मिनिस्ट्रेशन है जो जिला प्रशासन है और जो एंजियोज हैं उनका भी सहीयोग लेने को बोला जिससे की जो हमारे परिशान श्रमिक है उनको गाइड कर सके और जो भी उनके मन में भाती है उसको दूर कर सके हमने अपने आदेश में ये भी कहा कि जो महिलाएं हैं, जो बच्चे हैं और जो सीनियर सिटिजन हैं, उनकी जरूरतों पर विशेज ध्यान दिया जाएं और आज सबके सहीयोग से 2600 से ज्यादा श्रमिक ट्रेने चल चुकी हैं, 35 लाग से ज्यादा प्रवासी श्रमिक इन ट्रेनों का उप्योग कर चुके हैं, रेलवेज का हम शुक्रिया आदा करते हैं कि उन्होंने एक जून से 200 रेगिलर ट्रेन्स भी चलाने का बंदोबस्त कि हैं और अभी तक 14 लाग से ज्यादा बुकिंग हो चुकी है, इंटर स्टेट बस मूव्मेंट द्वारा भी 40 लाग माईगरेंट वरकर से ज्यादा यात्रा कर चुके हैं, और आज एमेचे, रेलवे, स्टेट्स और यूटीज मिल करके इस पूरे प्रोसेस को और भी सुगम बनाने के लिए और भी फसिलिटेट करने के लिए जुटा हुआ है, धन्यवाद, धन्यवाद, अब मैं रिक्वेस्ट करता हूँ चेयर्में रेलवे बोर्ट से के रेलवे की तरफ से क्या-क्या और सुविदाएं और क्या स्थिति हैं उसके बारे में जयानकारी दें, नमस को भारत सरकार ने लागडाउन के दौरान ही ये निरने लिया, कि जो हमारे स्रमिक भाई बहन हैं, उनको हम रेलों के द्वारा उनके गंतब अस्थान तक पहुँचाएं, और इसके लिए राजी सरकारों से समन्वे अस्थापित करके, रेलवे ने अपने नोडल आफिसे स पॉइंट किये, राजी सरकारों ने अपने नोडल आफिसे से पॉइंट किये, और एक जो इलाबरेट सोसल डिस्टेंसिंग का प्रोटोकाल है, हाईजिन का प्रोटोकाल है, और स्क्रीनिंग का प्रोटोकाल है, जिससे कि वो केवल एस्सिंप्टोमिटिक लोगी ट्रेवल और जो भी ट्रेवल करें वो फेस मास्क लगा के ट्रेवल करें ये सब सारा प्रोटोकाल फॉलो करते हुए हमने पहली मई 2020 जो की स्रुमिक दिवस भी होता है उस दिन स्रुमिक स्पेसल ट्रें इस्टार्ट की थी और भारती ये भी इंतिजाम किया कि भारती रेल के किसी भी इस्टेशन से अगर जुरुत पड़ेगी तो हम वो ट्रेन चलाने का हमने इंतिजाम किया और मानिय प्रधान मंत्री जी के निर्देश पे सारी जो जिला अधिकारी थे उनको इंस्ट्रक्शन्स दिए गए कि जहां भी उनको जुरत पड़ती है जो भी requirement आती है वो अगर वो railway को बताएं तो railway जहां भी हमारा railway station है वहाँ से train चलाने के लिए तयार है तो एक तरह से एक राजी सरकारों के साथ मिलके एक सहमती के साथ एक सिस्टम बनाया गया और इस सिस्टम के तहत स्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई गई आप ये पिक्चर में देख सकते हैं कि जो सोसल डिस्टेंसिंग का प्रोटोकाल है वो पूरी तरह से मेंटेन किया गया हरी स्टेशन पर ये आकड़ा जो है हमने जो पहली माई को ट्रेन चलाया था उस दिन के वल चार ट्रेने चली थी चार अजार यात्री चले थे और बीस माई को हमने सबसे जादा ट्रेन चलाया 279 और करीब चार लाख पैसेंजर बीस माई को ट्रेविल किये और अगर पीछले चार दिन का अगर और आज तक करीब 26 लाग से जादे यात्री ट्रेवल कर चुके हैं और यह जो 26 लाग यात्री ट्रेवल किये हैं यह सूची बद्ध तरीके से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गाए हैं इसके अलावा हमने जितने भी राजी सरकारें हैं उनसे यह अनुरोध किया था कि जाएंगे तो राज्यों के अंदर भी हमने ट्रेवल किया तो इस तरह से यह जो आकड़ा हमारा है 36 लाख और 35 लाख और 10 लाख करीब 45 लाख का आकड़ा बनता है जो अभी तक ट्रेवल कर चुके हैं यह आप देख सकते हैं इस ग्राफ में कि आकड़ा धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है इसमें यह जो स्रमिक स्पेशल ट्रेन के डेस्टिनेशन्स हैं अगर आप यह आकड़ा देखेंगे तो इसमें यूपी और बिहार यहां के जो माइगरेंट लेवर हैं वो करीब 80 प्रति स्टेट हैं वो भी इसमें दिख रहा है मद्यप्रदेश जहर खंड और कुछ और भी स्टेट हैं सो जादे से जादे जो इसमें दिख रहा है आपको यूपी और बिहार में गए हैं और 80% ट्रेन जो यूपी और बिहार में गई हैं और इस वजह से कुछ जो यूपी बिहा फालो करना होता है स्क्रीनिंग का हेल्थ प्रोटोकाल का उस टर्मिनल में यात्रियों को उतारने में भी थोड़ी सी समय लग रहा था उन सब को दुरुस्त करते हुए जो एक थोड़ा सा कंजेशन आया था उसको भी ठीक करके ये सुचारी रूप से ये स्रमिक स्पेशल गा मिलके एक next दस दिनों के लिए अगले दस दिनों के लिए एक schedule बनाया है आप देख सकते हैं इस column में हमने destination state का एक list दिया है एक originating state का list दिया है तो originating destination का एक matrix बना के अगले 10 दिनों में जो हमने ट्रेने schedule करी हैं वो करीब 26 соп र ट्रेने schedule करी हैं और उसमें जो हमने ये अनुमान लगाया है कि अगले दस दिनों में 36 लाख पैसेंजर्स को हम ट्रेवल करा पाएंगे और इसके अत्रिक्त हमने सारे राजी सरकारों से अनुरोज किया है कि अगर उनकी राजी की सीमा में कहीं से भी अगर उनको ट्रेन अरेंज करनी है वो हम तुरां दाइंज कराएंगे हम अपने सारी डिविजनल हेड़कॉर्टर में हमने ट्रेन प्लेस करके रखी हुई है एक तरह से रिक तयार करके रखी है और जैसे हमको कोई रिक्वार्मेंट मिलती है इस्टेट गौर्मेंट अथारिटी से हम विदीन स्टेट भी ट्रेन चला रहे हैं और यह मैं बताना चाहूंगा कि यह जो रेल्वे ने विवस्था की हुई है इसके तहट जितने भी हमारे स्रमिक भाई बहन हैं वो जहां भी हैं उनको वहां से गंतब अस्थान पहुंचाने के लिए रेल्वे ने पूरी विवस्था की है और यह विवस्था तब अब तक चलती रहेगी जब तक कि सारे स्रमिक भाई भहन अपने गंतग अस्थान पे पहुंचा पाएंगे। के अब भी बुकिंग का रही है, करिय attitude 97% की बुकिंग आ रही है। और इसमें भी आप देख सकते हैं कि सारे सोटल डिटें सिन्सिंग के जो प्रोटकाल है। और जो screening के protocol है जो नीशे वाला ये picture है उसमें हमने एक automatic screening का arrangement लगाया है जिससे की thermal camera से वो पता चल जाता है अगर किसी भी यात्री का temperature जाते है तो वो अपने आप photo के साथ इंगित कर देता है तो इस तरह से सारे स्टेशनों पर हमने ये arrangement कर रखे हैं और जिस तरह से एक normalcy की तरह बात चल रही है economic activity को restore करने की जुरुत है और उसकी तरफ हमने एक जून से 200 और ट्रेनों को चलाने का निरने किया है और जिसके लिए कि हमने booking already शुरू कर दी है शुरू में हमने booking शुरू करी थी कि और online फिर दीरे दीरे जैसे की जुरुत महसूस हुई ऐसा हम लोगों को पता चला कि जो दूसरे स्रमिक भाई हैं या और लोग हैं कुछ online booking नहीं कर पा रहे हैं सो हमने सारे windows खोलने का निरने लिया है जितने भी booking counter के window हैं उनको खोला गया है एक हजार window आलेडी खोल चुके हैं और सारे journal railways को इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि requirement के हिज़ाब से और जादे window कोले उसके बाद से हमने जो railway agent हैं post offices हैं common service center हैं उन सबको यह अनुमती दे दी है कि वो करें और हमने यह भी अनुमती दे दी है कि जो हमारे railway के 6000 से जादे station हैं वहाँ पे सब जगा जो railway के stalls हैं उसको भी खोल दिया जाए ताकि जो यातरी जर्नी करेंगे उनको दिक्कत होगी यह एक advisory train passengers के लिए हमने दी है इसको जगा जगा कोचेज पर डिस्पले किय हम उनको यह leaflet भी दे रहे हैं ताकि यह लोग अपना इस advisory को follow कर पाएं एक हमने यह कोविट केर सेंटर के लिए कुछ कोचेज convert किये थे 5000 कोचेज हमने तयार किये हैं जिसमें करीब 80,000 बैड हमारे पास available हैं और यह जो कोविट केर सेंटर के कोचेज हैं इनको हमें जहां स्टेट गवर्मेंट को जरौत पड़ेगी वहां पे यूज करना है अभी चुकि यह कोचेज यूज में नहीं थे तो हमने निरणे लिया कि उसमें करीब 50% कोचेज को हम स्रमी की स्पेशल की तरह भी यूज कर ले और 50% कोचेज को अभी भी हमने डिफरेंट जगों पे र करीब 5000 बेड़्स 17 होस्पिटल हमने पूरा COVID होस्पिटल डेक्लेर किया है जो रेलवे के होस्पिटल है उसमें मुंबई का जगजीवर नाम होस्पिटल है कलकटा में एक इंडिपेडनेंड होस्पिटल है लकनो में कह इंडिपेड अउस्पिटल है तो इस तरह से करीब 17 ह ब्लॉक की तरह कनवर्ट किया है। यह हमारा रेलवे का प्रयास है कि जो इस्टेट गवर्मेंट के जो भी एफर्ट्स चल रहे हैं कोविड के लिए उसमें हम अपना युगदान दे पाएं। यह क्वरेंटाइन फेसिलिटी करीब 10,500 बेट्स हमने अपने डिफरेंट जो हम हम इसको सप्लिमेंट करता हैं। एसेंशियल कमोडिटी चौबीस घंटे हम लोग इस पे मूवमेंट के काम कर रहे हैं। जितने भी एसेंशियल कमोडिटी जाहें चाहें फूड ग्रेन हैं, सौल्ट हैं, आयल हैं। इस सब को मूवमेंट में हमने 24 घंटे काम किया। कोल, फर्टिलाइजर, जो की पावर प्लांट के लिए कोल की जरौत थी, उसको मूव किया। फूड ग्रेन मैं आपको बताना चाहूंगा, कि जो हम नार्मल फूड ग्रेन मूव करते थे, जैसे कि अगर हमने पीछले साल इसी पीरिड में जो मूव किया था, उससे करीब-करीब दुगना फूड ग्रेन हमने इस समय मूव किया। उसके पास से हमने एक ये नई पार्सल सर्विस शुरू करी और इसका मकसद यही था कि जो हमारे एसेंशल कमोरिटीज हैं, मेडिसीन हैं, मेडिकल एक्यूपमेंट हैं, फूड्स हैं, वेजिटेबल, मिल्क, इन सब को हम एक टाइम टेबल पार्सल ट्रेन की तरह मूव कर पाएं, तो ये एक रेलवे ने पहल की और ये कोसिस करी कि हम जो भी एसेंशल कमोरिटीज हैं, उसको वहाँ पहुचा पाएं, हमने जो कोविट के लिए जिन चीजों की जरुवत थी, पीपी की सुरू सुरू में देश मे बना पा रहे हैं, मास्क हमने बहुत बड़े स्केल पर बनाया, सेनिटाइजर्स बनाये, हैंड सेनिटाइजर्स बनाये, जिसको के हमने यूज किया अपने भारती रेल के करमचारियों के लिए और भारती रेल परिसर के आसपास जो जुरूत मंद लोग रह रहे हैं, उनको पीछले एक महीने में एक पराइसे फ्री मील की वेवस्था करी और 4.7 मिलियन फ्री मील अभी तक हम ने दी तो ये एक भारती रेल का प्रयास था कि कोविड केर के लिए उसमें अपना भारती रेल योगदान दे और आंतमे मैं फिर से आपको बताना चाहूंगा कि जो प्रव हिसाब से हम ट्रेनों को सेड्यूल कर रहे हैं अगले दस दिनों के लिए हमने अल्रेडी ट्रेने सेड्यूल कर रखी हैं और उसके बाद भी अगर कोई भी ट्रेन की जरूत पड़ती है तो भारती रेल उसके लिए भी ट्रेन सेड्यूल करेगी और जिलादिकारियों को नि विवस्था करेंगे क्योंकि हमने अपने सारे डिविजनल हेटवार्टर्स पे इमर्जेंसी रेक्स तयार करके रखे हुए धन्यवाद धन्यवाद सर पहले एक आउनलाइन क्वेस्टन लेते हैं इस तरह के स्पेशल ट्रें चलाने के लिए जो लागत आती है उसका पचासी प्रतिसत 85% भारत सरकार वहन कर रही है और केवल 15% लागत राजे सरकारें किराय के रूप में वहन कर रही है इस संबंध में भारती रेल और राजे सरकारों के बीच में एक समन्य अस्थापित हो गया है सुरू के कुछ दिनों में, कुछ मामलों में राजी सरकारों ने यात्रियों के गंतब अस्थानों पर पहुँचने के बाद उनका किराया रिइंबर्स किया था और कुछ मामलों में स्वैम से भी संस्थाओं ने भी कुछ लोगों का किराया वहन किया था 56 अमित पालघर में और कुछ जगों पर और जैसे अभी रोहिणी में भी दिखा गया रेजिस्टेशन के नाम पर स्रमिक ट्रेम के लिए भीड हो गई तो क्या लोकल एड्मिस्टेशन और रेलवे के बीच में कॉडिनेशन में दिक्कत है कि कुछ जगा इस तरह से देखा जा रहा है कि train कहीं की जाती है, लोग registration के लिए कहीं की जा रहे हैं तो communication gap की वैसे लोग परिशान हो रहे हैं, स्रमिक परिशान हो रहे हैं मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो local authorities, state government authorities हैं और जो भारते एरियल के अधिकारी हैं दोनों के नोडल आफिसर्स हमेशा 24 घंटे एक दूसरे के टेच में बने रहते हैं और जैसे जैसे requirement आती है राजे सरकारों की तरफ से उस हिसाब से train सेडूल की जा रही है और उस हिसाब से ये train चलाई जा रही है और मुझे नहीं लगता कि कहीं इस तरह का कोई confusion है और एक तरह से देखा जा तो आगे के एक हफ़ते का जो train schedule है वो workout करके रखते हैं और उस हिसाब से यात्री आके train में बैटके जा रहे हैं और जो हमने station पे देखा है कि काफी अच्छे तरीके से एक आरगनाइज तरीके से passengers आ रहे हैं और वो train में बैटके जा रहे हैं 116 तरीके पर जोन बैटके से बारे में आप लोग कहना की हमने अन्रिजर्व जरनी बिलकुल बंद कर दी है जो लोग भी जाएंगे वो रिजर्वड एकुमेड़िशन में जाएंगे और जितनी जिस ट्रेन में जितनी बर्थ होगी उतने ही लोग जाएंगे कोई भी सेट नहीं होगी यह आपने देखा होगा और सोसल डिस्टेंसिंग जहां तक आरे सी का सवाल है रिजर्वेशन अगेंस कैंसिलेशन का सवाल है इसमें हमने इन रूट टिकेट बिलकुल मना किया हुआ है वो इसलिए मना किया है कि जो भी यातरी आएंगे वो स्टेशन पे एक हाईजीन प्रोटोकाल को फालो करते हुए आएंगे और हमने इन रूट किसी को भी पर्मिट नहीं किया है और इसलिए पूरी-पूरी संभावना इसमें रहती है कि जो आरे सी में जो सीट दी जाती है वो उनका कंफर्म हो जाएगा अपली दी इसमें आपको बताना चाहूंगा कि इस समय पैसेंजर सर्विसेज बंध थी अभी हमने शुरू किया है और जो फ्रेट मूँमें थो एक टिन परिष्टिती हो बहए है और जैसा कि हमने का थीज दॉन परिख्टितिति के जाएगे है और जैसा कि हमने कान फिर फ कि essential commodities especially food grain हमारा double हो गया है coal fertilizer जो भी जुरत की चीजे हैं वो चल रही है बट मैं यह आपको बताना चाहूंगा कि इस दौरान अगर हम compare करें पिछले साल से तो जो हमारा freight operation है freight की loading है वो करीब 70% है और passenger की loading पिछले passenger की earning पिछले महीनों में नहीं हुई है अब दीरे दीरे pick up हो रही है तो एक यह कठी निस्थिती है सब के लिए पूरे विश्व के लिए कठी निस्थिती है और हम पूरी कोशिस कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में दीरे दीरे जो अपने passenger services हैं उसको restore करें दीरे दीरे हम normalcy की तरफ जाएं और मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने ये जो 200 ट्रेने एनाउंस की हैं वो एक हमने pattern देखके पूरा analyze करके एनाउंस की जहां पर हमको लगा कि जादे यात्री जर्नी करना चाहेंगे और उसमें मैं एक चीज और आपको बताना चाहूंगा कि जो इन ट्रेनों में reservations हो रही है उसको हम continuously monitor कर रहे हैं जैसे मैं आपको बताओं कि अभी हम जब बात कर रहे हैं इस समय तो करीब सब प्रतिसाथ या नबे से ऊपर बुकिंग हो गई है तो हम उसका पूरा आकलन कर रहे हैं पूरा डेली बेसिस पे चंटिनूरस बेसिस पे और जहां भी हमको लगेगा वहां पे हम और धीरे धीरे ट्रेनों इंट्रोडूस करेंगे अजूरा चुछ पूरा ट्रेटीना ला क्या क्याओ थनतरूस प्राइब सोब होंगे सब्सक्राइब कि दूस्ट अरूसुट पिक नजूरा लगेगा पूरा जाने हैं इसका अच्छादूस करेंगायो जडिस पूरास्ट टिस पातिस पार्श्शना पारूस कर हम इंट जो प्रवासी स्रमिक भाई और बहन हैं उनको मैं ये पूरा भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि भारती रेल कम से कम समय में उनको गंतब अस्थान तक पहुचाएगी और जैसे मैंने कहा कि आज तक हमने 35 लाख जो सूची बद्ध हमारे यात्री थे जिन्होंने इंटर स्टेट ट्रेवल किया एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गए और विदीन स्टेट भी करीब दस लाख यात्री ट्रेवल कर चुके हैं और आने वाले दिनों में हमने दस दिन के लिए एक रिक्वार्मेंट वर्काउट कर रखी है जैसा मैंने बताया 26 लाख यात्रियों का एक हांक आग लिए जो डिए घड़ार्मेंट से अमको डिक्वार्मेंट मेली है लेकिन मैं ये बताना चाहूंगा सबको आपके माध्यम से कि ये जो स्रमीक स्ट्रेशल ट्रेन है ये तब तक जारी रहेगी जब तक इसकी रिक्वार्मेंट है जब तक इसकी जरूरत है 59 जीए देखिये साइक आई एक ये नेचरल केला मिटी है एक ये आपदा है और चीफ सेग्रेटी बेसिए बेंगाल ने मुझे पत्र लिखाते लिकाल नाइच तुछ दूंड अमीटर नेच इनुटम्ट आई विल्टूर्या उटक्ट्वी आपदा है और चीफ सेग्रेटी व कि साइकलोन की वज़ाए से कुछ रिस्टोरेशन वर्क चल रहा है और बहुत जल्दी ही वह हमको बताएंगे कि कब से वह वेस्ट बेंगाल के लिए ट्रेने लेना चाहेंगे हमारी पूरी तयारी है और जब भी वेस्ट बेंगाल गौर्वर्मेंट अपनी क्लियरेंस देगी हम तुरंत वेस्ट बेंगाल ट्रेन भेज़ेंगे 63 सर मैं मनीज जहूं टीवी नाइन भारतवर्थ से मेरा सवाल यह है कि क्या आप लोगों का अपना एक एसेस्मेंट है कि कितने दिन में जितने भी प्रवासी मजदूर है वो अपने घर तक जा पाएंगे क्योंकि आपने बताया कि 35 लाग जा चुके हैं नेक्स्ट 10 डेज मे 35 लाग और लक्ष है आपका लेकिन मैं बता रही थी मेंचे की तरब से कि करीब 4 करोर प्रवासी लोग तो पिछली जनगना के मुताबिक ही दूसरी जगह रहते हैं तो मोटे तोर पर अगर आधेल भी लोग ट्रेन से सफर करना चाहें तो करीब 2 करोर लोग होते हैं कितने दिन में इनको आप उनके destination तक पहुचाने का आपका लक्ष है और सर एक सवाल की clarification था कि वेटिंग टिकट को लेकर बहुत ज्यादा चर्चा चल रही है आपके यहां एक वेटिंग टिकट की लिमिट है कि इतनी ही वेटिंग टिकट दी जाएगी लेकिन देखने में आ रहा हमारा पूरा प्रियास है वेटिंग लिस्ट हमने इसलिए दिया कि जब हमने सुरू में कुछ कि जिसमें ट्रेने रिजर्व किया लोगों ने और चलने के कुछ देर पहले रिजर्वेशन कैंसिल हो गया था तो यह हमने सोचा कि अगर यह वेटिंग लिस्ट रहेगी तो जो यात्री जाना चाहते हैं उनको यह सीट मिल जाएगी तो बिलकुल हमने यात्रियों की तुवि उनके रिक्फिर्वार्मेट वर्क आउट की है स्टेट गौर्मेंट के साथ जो इस समय सिस्टम है स्टेट गौश्ट अथारेटीज वो रिक्वेश्स्र कर रही है और जो ढूंके पास रिक्वेश्र्वेश्ट direct है वो उसके हिसाब से हमने ट्रेन connects रान रखें हैं और प् बहारती रेल ट्रेनों की बिवस्था करेगी और जैसा कि मैंने आपको कहा फिर से दोर आना चाहूंगा कि जब तक जरुरत रहेगी स्रमिक भाईयों की गंतव्यस्थान पर पहुचाने के लिए तब तक भारती रेल राजी सरकारों के साथ समन्वे स्थापित करके और कम से कम समय में उनको बंतविय स्थान तक पहुंचाएगी नबर 11 सर मेरा सवाल है कि आपने जो समिक स्पेश्यल के जो डिटल दिया ज्यादा तर ट्रेन गुझरात से निकली आया है और ज्यादा ट्रेन यू पियर विहार में गया है अगर हम देखए कुछ कि पिछलेorsa Дिन में विहार में कोविड की संख्या सबसे ज्यादा गटा है वही साइ कि स्रमिक स्पेचल का इस पे कित्रा मड़ा रोल है और छोटी सी और एक सवाल है जा अभी रेल्वेज में आयरमस नहीं लगा है इसके बावजुद भी रेल्वेज बहुत अच्छा परफॉम कर रहा है क्या आपको लगता है अगर इंटिगरेशन हो जाता आयरमस आ जाता क्य से भी इसू किया है मिनिस्ट्री आफ हेल्थ एन फेमिली वेलफेर से भी कंसल्ट किया गया है और एक यह पूरा प्रोटोकाल है जिसमें की यात्रा सुरू करने से पहले उनकी जाच होती है और जो लोग एस्सिंटुमेटिक हैं वही लोग ट्रेवल करते हैं उनको फेस मास लगा के जाना है और जब वह अपने गंतब अस्थान पर पहुंच रहे हैं तो लोकल कंडिशन के हिसाब से जो प्रदेश की सरकारें हैं वह अपना उन्होंने एक प्रोटोकाल बनाया हुआ है वह उनकी जाच कर रहे हैं जहां पर जरौत हो रही है उनको क्वरेंटाइन फ पारे में वह इस समय एक बड़ी कटिन परिस्तिती चल रही है भारतिय रेल हमेशा से जब भी कोई तकलीफ आती है जब भी कोई समस्या आती है तो और भी अच्छा परफॉर्म करती है यह हमेशा भारतिय रेल की जो हमारे करमचारी है उनको उनको मैं बधाई देना चाहू परिसन हो और कुछ भी आपदा आ जाये तो उसमें भारतिय रेल की च्छंता और बढ़ जाती है तो वही इस कोईट के समय में देखने को मिल रहा है कि मुझे जो भारतिय रेल के जो करमचारी है उन्होंने दृड़निश्चाय करके और पूरे मन लगाके इस कोईट के समय म यह माना जा रहा है कि financial stress की विस्थिती है लेकिन देखा जा रहा है कि जो special train आपने चलाया उसका fare equivalent to airfare के है और जो बाकी की train आप चलाने जा रहे हैं उसमें कई तरह के consistent खत्म कर दिये गए जिस पर सवाल उठ रहा है तो क्या आपको लगता नहीं है कि इस वक्त की स्थिती बिल्कुल exactly same fare है जहां तक concession की बात है जो lockdown से पहले concession था बिल्कुल वही concession रखा गया है lockdown से पहले कुछ concession इसलिए खतम किये गये थे especially senior citizen के हम यह चाहते हैं कि जो essential travel हो वही लोग करें एक यह संकट की घड़ी है इस संकट की घड़ी में lockdown से पहले जो निरने लिया गया है बस उसी को continue किया है कोई भी निया निरने नहीं लिया है 29 सर मेरा सवाल आप से सिधा है आप लोगों ने बहुत अच्छा काम क्या लेकिन सर ऐसा लगता है कि सारा की सारा जो काम है coordination पर डिपेंड है क्योंकि राज्यों के साथ आपका जो coordination है local authority के साथ जो coordination है कहीं ने कहीं उसमें कोई ने कोई घरबर जरूर हुई है otherwise लाखों लोग सड़कों पर इतने लंबे लंबे रास्तों पर पेदल नहीं चलके नहीं जाते कहीं कहीं कोई ने कई कमी जरूर है ऐसे कोन से ब्राज्यों सर्. जिनोंने कि आप रोगों को ट्रेने चलाने के अनुमति नहीं दी जिसे कि रेलमंत्री जी ने भी बताया था पशिर्मर्टियक का नाम लिया और जैसा कि आपने आकडों में देखा कि UP और बिहार इसमें सबसे ज़्यादा ट्रेने गई हैं और अगर हम जो आकडों के हिसाब से देखें तो UP, बिहार, मद्यप्रदेश, जारखंड चार स्टेट में सबसे ज़्यादे ट्रेने गई हैं और उसके बाद से बाकी स्टेट उसमें हैं. जहां तक West Bengal का सवाल है, West Bengal में कम ट्रेने गई है, यह सही बात है. और इस समय यह साइकलोन आ गया, जिसकी वज़ाए से ट्रेनों को रोकना पड़ा. उन्होंने 105 ट्रेनों की अनुमती हमको दी हुई है लेकिन जो उन्होंने अनुमती दी थी उसमें एक समय सीमा निर्धारित करके दी हुई है और 15 जून तक वो एक-एक दो-दो ट्रेन करके उन्होंने समय सीमा दी है मुझे पूरी उमीद है कि ये cyclone का जो after effect है उसको एक बार ये ठीक हो जाएगा तो West Bengal government हमको train लाने की अनुमती देगी और हम वहाँ पे train ले जा पाएंगे Last question 36 Sir बैए लाली थो हूँ Total TV से मैं अपसे एक सवाल ये पुछना चाराता सर कि आप लोग प्रवासी मजदूरों को लगातार ले जाने का काम कर रहे हैं कई लोगों ने जिस दिन से booking खुली थी उसके बाद से IRCTC पर login दो कर लिया लेकिन जो आपकी कल से ticket window खुली है जहां पर बहुत ही grounded level का आदमी पहुँच रहा है मैं पिछले कई दिनों से उस window पर जा रहा है तो दो दिन से लगातार जा रहा हूँ उसका ये कहना है कि एक तो वो पहले से ही ticket की मांग कर रहा था और अब railway ने चलाई भी तो अब उसको एक महीने बाद का ticket मिल रहा है यानि उसकी समस्या तो railway ने एक महीना और बढ़ा दी है तो उसके लिए आप लोग कुछ सोच रहे हैं नहीं ये एक महीने बाद का ticket नहीं मिल रहा है ये थोड़ा सा मैं clarify करना चाहूंगा नहीं टिकेट तो एक जून से ही मिल रहा है बीश जून के बाद का नहीं मिल रहा है वो आप कुछ हम मैं आपको जैसा कि बता ठीक है आप ये कह रहे हैं कि सारी टिक्टें बुक हो गई है वो उसके बारे में मैंने आपको बताया कि 200 ट्रेन हमने एनाउंस की है और बुकिंग जो हो रही है उसको हम मौनिटर कर रहे हैं डेली मौनिटर कर रहे हैं और आज के दिन में मैं आपको अगर बताऊं टोटल जो बुकिंग होई है केवल 30 प्रतिसत होई है और 200 में से अगर मैं आपको बताऊं तो करीब एक सो नबे ट्रेन में अभी भी booking अवेलेबल है केवल आठ दस ट्रेने ऐसी हैं जिसमें की booking भर गई है उन ट्रेनों का जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हम लोग monitor कर रहे हैं और जिस रूट पे जादे डिमांड है उस पे हम और ट्रेने चलाने के लिए आगे आने वाले दिनों में उस पे निरने लेंगे इसके बारे में क्या कहेंगे देखिए मैंने अपने presentation में भी आपको बताया कि UP और विहार ये दो इस्टेट मिलाके 80% ट्रेन चली है और इस network पे congestion है जब भी किसी road पे traffic jam हो जाता है तो उस road पे traffic पे धीरे धीरे चलने से अच्छा होता है कि अगर कोई थोड़ा सा लंबा route भी है और उस पे आप तेजी से चल के पहुँच जाएं तो इस पे ये जो train operation का एक हम लोगों का protocol होता है रात भर 24 घंटे हमारे control चल रहे हैं उसमें senior अधिकारी बैठे हुए हैं और हर train के बारे में निरणे ले रहे हैं कुछ train को हमने divert किया दूसरे route से और उसकी पूरी timing देखते हुए कि अगर इसी route पे हम सारी trainे चलाते रहें तो कोई भी train नहीं पहुँच पाएगी उसके उसके बदले में ये एक अच्छा strategy रहेगा कि कुछ trainों को हम ऐसे route पे डालें जहांपे की train कम है और ये protocol हमारा एक बड़ा standard protocol है हम normal time में भी इसको follow करते हैं कि जब भी किसी route में कुछ जादे congestion हो जाए तो हम उसको दूसरे route से ले जाते हैं तो एक ये बिल्कुल normal प्रक्रिया है और मैंने आपको पहले भी बताया कि ये एक संकट की घड़ी है इस संकट की घड़ी में जो हम train चला रहे हैं एक ही जगह यूपी और बिहार में जैसे कि आपने का 80% train है वो एक ही route पे train है जा रही है वो एक point है दूसरा point ये है कि इस समय हम हर station पे किसी भी station पे यात्री को नहीं उतार सकते हैं हम यात्री को उसी station पे उतार सकते हैं जो पहले से identified है और जहां पे state government के representatives पहले से screening करने के लिए और सारी बेवस्था लेके है हम constant state government के touch में है stations की संख्या हम बढ़ाते जा रहे हैं और जो उनको formality पूरी करनी होती है उसमें जो समय लग रहा उसको continuously कम करते जा रहे हैं और इन सब तीजों को ध्यान में रखके जिस तरह से भारती रेल ने कल जो एक समस्य आई थी congestion का उसको जिस तरह से वो tackle किया वो उससे काफी फाइदा हुआ और सारी ट्रेने अपनी गती से चल रही है थोड़ा लंबा route जरूर है लेकिन पहले पहुँचेंगी अगर इसी route पे हम चलाते हैं उसके comparison तेंक यू very much sir I think आपने सवी स्वालों का जवाब दे दिया है मैं इस idea करना चाहूँगा कि 45 से 50 लाग तक के passenger जो है वो अपने destination पे पहुँच पाए है 25 मही से airline service भी restore हो रही है आपकी services भी बढ़ रही है और यही उमीर करते हैं कि जितने भी passengers हैं जिनको जो service चाहिए वो अपने destination पे at the earliest and situation भी normalize हो जाएगी इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद sir Thank you very much friends Thank you